किसान साथियो नमस्कार एक बार फिर से हाजिर हैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आज हम बात करेंगे सर्षो की खेती के बारे में किसान भाईयो आज हम आपको बताएंगे सर्षो की पायूनियर 35-46 और पायूनियर की 45-35 इस दोनों में से सर्षो की कौन सी वेराइटी बेस्ट है किसान भाईयो जादा से जादा पैदावार लेने के लिए कौन सी वेराइटी की बुआई करनी चाहिए पूरी जानकर यह आपको हम इस वीडियो में देंगे जो किसान साथिया हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं वो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और साथ में गंटी का बटन जरूर दबाएं जिससे की आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक कौनसता रही तो किसान वायो चलिए आज की वीडियो शरू करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं पायोनियर की 45-35 सर्षो की वेराइटी की इसकी उत्पादन की बात करें तो 10-12 क्वेंटल परती एक कड़ के हिसाब से होता है अगर पकने की बात करें तो 105 दिन में ये पक्कर तयार हो जाती है पोधे की हाइट लगबग 5 फिट के बराबर होती है और इसमें जमीन से इफलिया सरू हो जाती है इस वेराइटी को दो पानी की आउसकता होती है अगर हम इसकी मारकेट रेट की बात करें तो ये लगबग 5500 रुपे में हमें मिल जाती है तो किसान साथ यू अब बात करते हैं पायूनियर की 45-46 वेराइटी की अगर इसके उत्पादन की हम बात करें तो 14-15 क्योंटल परती एकड़ की हिसाब से उत्पादन देती है 115-120 दिनों में ये पक्कर तयार हो जाती है और पोदे की उचाई लगबग 7 फिट के लगबग इसकी उचाई होती है अगर हम इसके सिचाई की बात करें तो 2-3 पाणी को इसकी आउसकता पड़ती है अगर मारकेट रेट की हम बात करें तो पाणीर 45-46 लगबग 7,700 रुपए में हमें मारकेट में मिल जाती है तो किसान भाईयो यदि निश्कर्ष निकाला जाए तो आपको पाणीर की 45-46 का चैन करना चाहिए लेकिन किसान भाईयो जिन छेतरों में पानी की कमी रहती है वहाँ पर पाणीर 45-35 की ही वुआई करनी चाहिए क्योंकि किसान भाईयो 45-46 को पानी की हदिकाऊ सकता होती है इस वेराइटी को लगबग 3 पानी की जरूरत पढ़ती है यदि इसको समय पर पानी नहीं मिलता तो इसके उत्पादन में काफी परभाव पड़ता है किसान भाईयो आपको देखना है कि आपके छेतर के लिए कौन सी वेराइटी लगानी चाहिए यदि आपके छेतर में पानी की कमी है तो आपको 35-35 लगानी चाहिए तो किसान भाईयो ये थी आज की जानकारी किसान भाईयो अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब